नमस्कार दोस्तों मैं हूँ डॉक्ट संजीव आज हम बात करेंगे L2-L3 डिस्क के बारे में जिस पेशेंट की सरजरी हमने आज ही की है उसके बारे में डिसकेशन करेंगे आम तोर पे लंबर लीजन में डिसक यानि की कमर में जो डिसक होती है वो L4-L5 या L5-S1 में होती है क्योंकि उस जगह पे स्पाइन की मुव्मेंट बहुत ज़ादा होती है लेकिन इस पेशेंट को जिनको हमने आज अपरेट किया है इनकी डिसक L2-L3 डिसक है यह MRI है पेशेंट का इसमें अगर हम देखें तो यह स्पाइनल कॉड होती है अगर यहाँ पे आके देखें तो यहाँ पे बीच में यहाँ पे कंप्रेशन है पेशेंट को वहीं अगर यह मैलोग्राम है पेशेंट का हम इस तरीके एक मैलोग्राम करा लेते हैं ज्यादा ब और vertebra होती है L5, वो हमारी यहाँ पर 5 vertebra होती है, लेकिन इस patient में वैसे यह vertebra जादा है, किसी patient में जादा हो सकती है और किसी patient में disc का number भी जादा होता है, आम तोर पे इस patient को यह परिशानी होनी नहीं थी क्योंकि इसके mobile segments जादा हैं, लेकिन चोट की वज़े से यह वाला level इ यह disc है, यह disc पीछे nerves के उपर, नसों के उपर compression कर रही है, जिसके कारण patient को दिक्कत हो रही है यह surgery, अब microscope की मदद से करते हैं पीछे की तरफ से spinal cord तक पहुंचते हैं और उसके उपर से दबाव हटाते हैं surgery के दोरान, कमर में जो टेडापन आ गया था disc की वज़े से, वो भी खतम किया गया है हम उमीद करते हैं, कि अब इन्हें इसकी वज़े से कोई और परेशानी नहीं होगी